Hello Backbenchers, तो आ गए हम वापस class 9th के the fundamental unit of life जो कि cell चैप्टर है उसके वीडियो के साथ। पिछले क्लास में आपने देखा cell थ्योरी, होप आपको cell थ्योरी कंप्लीट समझ में आ गया होगा, अब कोई भी डाउट नहीं रहा होगा, ठीक है। तो अब आगे के टॉपिक्स को स्टार्ट करते हैं। आपने आज तक बहुत सुना होगा unicellular और multicellular organisms के, ठीक है, इनका नाम बहुत ज़्यादा सुना होगा, जैसे अमीबा, पैरामेशियम, वहाँ पे टर्म्स आता है unicellular, multicellular, ठीक है, डॉग, कैट, इनके में आता है multicellular, इनके पीछे लगा होता है multicellular. तो आखिर ये unicellular और multicellular होता क्या है? हमारी क्यूरियोसिटी ये जानने के पीछे होनी चाहिए कि unicellular किसको कहते हैं और multicellular किसको कहते हैं। तो चलिए मैं आपका डाउट एकदम क्लियर कर देता हूं, ठीक है। तो इसका जवाब जो है इसी टर्म में छिपा हुआ है। क्या छिपा हुआ है तो देखिए उसको निकालते हैं अब बाहर। यूनी का मतलब, यूनी का मतलब होता है वन, और सेल्यूलर का मतलब cell, ठीक है। तो जो ऑर्गेनिज्म एक cell से बना हुआ होगा उसको क्या कहेंगे? unicellular ऑर्गेनिज्म कहेंगे, ठीक है। The organism which are made up of single cell is called as unicellular organism, जिसका पूरा बॉडी, ठीक है, सिर्फ एक cell से बना होगा। पूरा बॉडी कहने का मतलब कि उसी के अंदर वो खाता भी होगा, उसी के अंदर उसका डाइजेशन होता होगा, उसी के अंदर एब्जॉर्प्शन, उसी के अंदर एसिमिलेशन, उसी के अंदर इजेशन, ट्रांसपोर्टेशन का जो प्रोसेस है, रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस है, और रिप्रोड्यूस भी वो सिंगल cell के अंदर ही कर लेता होगा। So that organism is known as unicellular organism. उस ऑर्गेनिज्म को हम क्या कहेंगे? unicellular ऑर्गेनिज्म कहेंगे। तो चलिए देखते हैं कि इतने सारे ऑर्गेनिजम्स जो हमारे वर्ल्ड में प्रेजेंट है उनमें से unicellular कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो देखते हैं कौन-कौन सा एग्जाम्पल है हमारे पास। तो एग्जाम्पल में बैक्टीरिया, ठीक है, बैक्टीरिया तो बहुत ज्यादा कॉमन है, हर एक जगह पाया जाता है, हमारे हाथों में पाया जाता है, माउथ में भी पाया जाता है, हमारे गट में भी पाया जाता है, स्टमक के अंदर पाया जाता है, ठीक है। आ, मतलब आप जहां कहीं भी माइक्रोस्कोपिक है, वैसे तो नेकेड आई से हम उसको देख नहीं सकते, बट अगर आप माइक्रोस्कोप की हेल्प से अगर देखने का प्रयास करोगे तो आपको लगभग लगभग हर जगह बैक्टीरियाज मिल जाएंगे। तो बैक्टीरिया जो है वो हमारे लिए यूजफुल भी है और हमारे लिए बहुत ज्यादा हानिकारक भी है, ठीक है। तो bacteria is a single celled और अ unicellular ऑर्गेनिज्म, ठीक है, बहुत बड़ी बात पता चली इसके बारे में। फिर है पैरामेशियम। पैरामेशियम कैसा होता है? तो पैरामेशियम जो होता है पैर का जो चप्पल का सोल होता है, ठीक है, सोल होता है ना चप्पल का, ठीक उसी तरीके से इसका जो आ, मतलब डायग्राम होता है, इसका जो बॉडी शेप होता है उसी तरीके से होता है, ठीक।
और तीसरा है, ये तो बहुत बार आपने सुना होगा, अभी तक जो सिक्स सेवन एट्थ क्लास में आप साइंस पढ़ते आए हैं तो उसमें तो अमीबा का नाम आता ही आता है, आपने देखा होगा इसका फिक्स स्ट्रक्चर नहीं होता, ठीक है, कोई भी फिक्स स्ट्रक्चर नहीं होता, ये स्टैग्नेंट वाटर के अंदर जनरली पाया जाता है, ठीक, और ये बहुत ज्यादा फेमस है, तो आपको तो इसके बारे में पता होगा। तो this is also a unicellular organism. ये क्या है? unicellular ऑर्गेनिज्म है। अब बात करते हैं कि अगर ये सारे unicellular है तो हम multicellular किसको कहेंगे, ठीक है, multicellular organisms कौन-कौन से होते हैं। तो मल्टी, यहां भी हमें नाम, ये जो है हमारा ये टर्म, उसी से उसका नाम डेराइव करना है, उसी से उसकी डेफिनेशन डेराइव करनी है, ठीक है, उसी से उसका मीनिंग डेराइव करना है। तो मल्टी का मतलब क्या होता है? मोर देन वन, ठीक है, एक से ज्यादा, और सेल्यूलर मतलब सेल्स, ठीक है। तो organism which are made up of more than one cells और many cells are known as multicellular organism. ऐसे ऑर्गेनिज्म जो या तो एक से ज्यादा या बहुत सारे सेल्स से मिलके जिनकी बॉडी बनी हुई हो, उनको हम क्या कहेंगे? multicellular ऑर्गेनिज्म कहेंगे। तो आपकी बॉडी क्या है? ह्यूमन बींग्स क्या है? unicellular की multicellular, ठीक है। तो चलिए एग्जांपल्स में देख लेते हैं कि multicellular organisms किस किस को कहेंगे। multicellular ऑर्गेनिज्म जो है वो है डॉग। डॉग की बॉडी जो होती है बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, बहुत बड़ा होता है, ठीक है। तो dog is a multicellular organism, cat is also a multicellular organism, rat is also a multicellular organism, fish, और ये बर्ड्स भी जो होती हैं, ठीक है, यहाँ पे फिश जो है एम्फीबियंस है, मतलब पानी में रहने वाले जानवर है, ठीक है। स्पैरो हो गया, क्रो हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है? multicellular ऑर्गेनिजम्स हैं। And human being, we are also a multicellular organism, हम लोग भी multicellular ऑर्गेनिज्म है। तो होप आपको unicellular और multicellular के बीच का डिफरेंस बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, अब आप नहीं भूलोगे विद डेफिनेशन, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो अब हम देखेंगे cell size के बारे में कि क्या डिफरेंट डिफरेंट जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें cell का साइज जो होता है वो सेम होता है। क्या जो एक चींटी है उसके बॉडी में जो सेल्स हैं वो उतने ही बड़े होंगे जितना बड़ा एक हाथी होगा उसके बॉडी में होगा, ठीक है। और भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कि प्लांट हो गया, ह्यूमन बींग्स हो गए, बर्ड्स हो गए, फिश हो गई। तो मैंने आपके लिए बहुत सारा डायग्राम बनाया हुआ है। देखिए यहाँ पे ये बर्ड है, ठीक है, बर्ड का जो स्ट्रक्चर है वो बड़ा है, ठीक है। यहाँ पे आप ट्री भी देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो चींटी, ये कह रही है I am Antman, ठीक है, एंटमैन है ये, अभी निकल के बड़ी हो जाएगी, ठीक है, अभी फिलहाल तो छोटी है। आ, यहाँ पे ह्यूमन बींग्स भी है, ठीक है, पाजी हैं यहाँ पे, पाजी का पिक्चर मैंने बनाया है, पाजी अच्छे लग रहे हैं। पाजी क्या सोच रहे हैं? पाजी सोच रहे हैं आज Backbenchers का वीडियो शेयर करूंगा। बिल्कुल पाजी, Backbenchers का वीडियो बहुत ज़्यादा शेयर होना चाहिए, ठीक है, लाइक किया जाना चाहिए, शेयर किया जाना चाहिए ताकि दूसरे लोगों को भी ये नॉलेज पहुंचे। तो आप लोग भी पाजी की तरह ही Backbenchers का जो वीडियो है वो शेयर करते रहिए अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, ताकि उनका भी भला होता रहे।
फिर यहाँ पे है फिश, ठीक है, हंसती मुस्कुराती एकदम मछली रानी, ठीक है। ये एक अक्वेटिक एनिमल है, पानी में रहने वाली है, इसके लिए अभी हमने पानी नहीं बनाया है तो मर जाएगी, थोड़ा सा पानी बना ही देते हैं, चलो ठीक है, इसका भी भला कर देते हैं, क्यों कहेगी कि मार दिए इन्होंने बाहर निकाल के, इंसान वैसे ही जालिम साबित हो चुके हैं, तो इसके लिए हमने क्या कर दिया, ये वाटर बना दिया, ठीक है। लो मछली रानी, आप पानी में तैरते रहो, ठीक है। और ये है हमारे हाथी भैया, एलिफेंट, ठीक है। तो ये सारा आप डायग्राम देख रहे हो, तो इसको देख करके आपके मन में एक बेसिक क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या एलिफेंट, फिश, ह्यूमन बीइंग्स और जो ये हमारी बर्ड है, ट्री है, एंट है, इन सब के अंदर cell का जो शेप है, cell का जो साइज है, ठीक है, क्या वो सेम होगा या उनके बॉडी के अंदर वो डिफरेंट होंगे, ठीक है, और डिफरेंट होंगे तो क्यों होंगे, ठीक है। तो इसका बेसिकली एक्सप्लेनेशन ये है कि ऑर्गेनिजम्स के साइज के ऊपर cell का साइज डिपेंड नहीं करता है। ऑर्गेनिज्म भले ही कितना भी बड़ा हो, cell का साइज उतना ही रहेगा जितना कि चींटी में है, उतना ही रहेगा जितना कि हाथी में है, ठीक है। बस क्या हो जाता है कि नंबर ऑफ सेल्स क्या बढ़ जाते हैं, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ जाते हैं। जैसे कि चींटी के अंदर मान लेते हैं कि दस हजार सेल्स होंगे, ठीक है, चींटी के अंदर दस हजार सेल्स हैं, तो इंसान के अंदर क्या होगा, टू थ्री मिलियंस होंगे, ठीक है, मिलियंस हो सकते हैं, बिलियंस हो सकते हैं, उससे बड़ा जानवर हाथी है, इसमें आ, हो सकता है टेन मिलियन हो, ठीक है, मैंने कहा हो सकता है, उससे ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन क्या है, नंबर ऑफ सेल्स जो है वो ज्यादा है, नंबर ऑफ सेल्स इसमें ज्यादा है, इसमें ज्यादा है, इसमें कम है, इसमें उससे ज्यादा होगा, इसमें सबसे ज्यादा वैसे इसमें पाया जाएगा क्योंकि सबसे लंबा तो पेड़ ही होता है, ठीक है, बड़ा वाला पेड़ है, छोटा वाला पेड़ नहीं है, सैपलिंग्स नहीं है, बड़ा सा फूला फला हुआ एकदम फल का आम का पेड़ है, ठीक है। और ये क्या है, बर्ड है, इसके बॉडी में भी कितने होंगे, मान लेते हैं कि इसके बॉडी में कितने होंगे, नाइन्टी थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड मान लेते हैं, ठीक है, छोटी सी चिड़िया है, अभी बच्चा ही है, ठीक है, तो नाइन्टी थाउजेंड जो सेल्स है इसके बॉडी में है। तो इनके बॉडी में क्या हो रहा है, नंबर ऑफ सेल्स जो है वो डिफर कर रहे हैं, लेकिन cell का जो साइज होगा वो एग्जैक्टली सेम होगा, एक दूसरे से मैच करेगा, ठीक है, एकदम एग्जैक्ट क्या होगा, एक दूसरे। कुछ सेल्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा माइन्यूट होते हैं, बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे होते हैं, ठीक है, तो उनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते, पर कुछ cell ऐसे होते हैं जिनको हम नेकेड आई से देख सकते हैं, ठीक है। तो जिन सेल्स को हम नेकेड आई से नहीं देख सकते उनको एक पर्टिकुलर यूनिट में नापा जाता है जिसको कहते हैं माइक्रोमीटर, ठीक है। तो माइक्रोमीटर में नापा जाता है, तो वन माइक्रोमीटर, माइक्रो का मतलब कितना होता है, one micrometer is equal to ten to the power minus six, ठीक है, इतना इसका यूनिट का वैल्यू होता है, वन माइक्रोमीटर का वैल्यू होता है ten to the power minus six metre. अगर इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो, तो जनरली अब देख लेते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जो प्रेजेंट है उनमें सबसे छोटा cell कौन सा है, सब, आ, सबसे बड़ा cell कौन सा है, ये सब चीजें दो चार एग्जांपल्स के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा जो है वो smallest cell in all the living organisms, मतलब जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं इस धरती पे, ठीक है, उन सारे ऑर्गेनिजम्स में सबसे छोटा जो cell है, ठीक है, वो किसका है, माइकोप्लाज्मा का है। कितना छोटा इसका cell होता है, तो 0.1 माइक्रोमीटर का इसका cell होता है माइकोप्लाज्मा का, 0.1 माइक्रोमीटर का, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं ऑस्ट्रिच एग। ऑस्ट्रिच एग को तो हम नेकेड आई से देख सकते हैं, इवन एग को हम नेकेड आई से देख सकते हैं, ठीक है, और कोई भी एग जो है वो सिंगल cell ही होता है, ठीक। तो ऑस्ट्रिच एग जो है वो लार्जेस्ट cell इन एनिमल्स, मतलब सारे के सारे एनिमल्स में जितने सेल्स होते हैं उनमें सबसे बड़ा जो cell है वो किसका है, ऑस्ट्रिच के अंडे का, ठीक है, सबसे बड़ा अंडा होता है, ठीक। फिर यहाँ पे बात करते हैं नर्व cell की। नर्व cell जो होता है वो लार्जेस्ट cell होता है ह्यूमन बींग्स के अंदर। नर्व cell इसको पहचानते हो, नहीं पहचानते? चलो मैं बताता हूँ। नर्व cell क्या करता है, अगर आपको किसी ने चींटी काट लिया है या फिर कुछ को आपको गर्म ठंडा का सेंसेशन होता है, कुछ चुभ जाता है, ठीक है, कोई दर्द होता है, तो इंफॉर्मेशन जो लेकर के आपके ब्रेन तक जाता है, आपके, अ, ब्रेन तक जो इंफॉर्मेशन पहुंचाता है कि ऐसा पेन हो रहा है या अच्छा फील हो रहा है या फिर कुछ भी इस रीजन में चोट लग गया है, तो सारा इंफॉर्मेशन जो कैरी करता है वो वाला cell है नर्व cell, ठीक है। इंफॉर्मेशन कैरी करके आपके ब्रेन तक वो पहुंचाता है। तो नर्व cell जो होता है वो लार्जेस्ट cell होता है ह्यूमन बींग्स के अंदर, ठीक है। ह्यूमंस के अंदर सबसे बड़ा cell कौन सा होगा, नर्व cell, ठीक। और ओव्यूल ऑफ काइकस, साइकस एक प्लांट है जो कि जनरली यूज किया जाता है डेकोरेशंस के लिए, ठीक है, आ, मतलब हर किसी के दरवाजे पे तो नहीं पाया जाता है, लेकिन कुछ लोग जो होते हैं शौक से लगाते हैं, ठीक है, काइकस का पेड़ लगाते हैं, खजूर की तरह दिखता है, लेकिन ये डेकोरेशंस मतलब खजूर नहीं होता, खजूर की तरह दिखने वाला पेड़ है, ठीक है, काइकस। तो वो जो है उसका जो ओव्यूल होता है, ठीक है, वो सबसे बड़ा होता है इन ऑल multicellular सेल्स। जितने भी multicellular cell है, जितने भी multicellular organism है, उनके अंदर जितने भी सेल्स प्रेजेंट होते हैं उनमें से सबसे बड़ा cell होता है ओव्यूल ऑफ काइकस का, ठीक है। काइकस का जो ओव्यूल होता है वो सबसे बड़ा cell होता है, ठीक। तो होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ये सारी बातें, ठीक है, cell के साइज के बारे में। लोग बात कर लेते हैं cell के शेप के ऊपर। तो cell का जो शेप होता है, ठीक है, वो, अ, जनरली डिपेंड करता है कि वो कौन से रीजन में बॉडी के प्रेजेंट है, वो कौन, कैसा ऑर्गेनिज्म है, उस ऑर्गेनिज्म के बॉडी में उस पार्ट में उसका क्या फंक्शन है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो cell का जो शेप होगा वो कैसा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा अलग-अलग तरह के सेल्स को ड्रॉ किया है। जैसे कि ऑस्ट्रिच का जो एग होता है, जैसे अभी हमने देखा कि एनिमल्स के अंदर सबसे बड़ा जो सेल्स होता है वो कौन सा होता है, ऑस्ट्रिच एग, ठीक है। तो ऑस्ट्रिच एग जो होता है वो ओवल शेप का होता है, अंडा जनरली जैसा आपने देखा होगा वैसा ही होता है अंडा, बस ये अंडा क्या होता है, बड़ा होता है, साइज में ये बिगर होता है, ठीक है। तो ऑस्ट्रिच एग ओवल शेप्ड, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये नर्व cell है। नर्व cell मैंने अभी बताया था कि ह्यूमन बॉडी में जो इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करता है, एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है, उसको क्या कहते हैं, नर्व cell कहते हैं। तो ये नर्व cell जो है ये इस तरीके से इसका बॉडी होता है, यहाँ पे डेंड्राइट्स होता है, ये cell बॉडी होता है, यहाँ पे एक्सॉन्स होते हैं, ठीक है।
और ये क्या करता है, यहाँ से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है, cell बॉडी में लाता है, यहाँ पे एक्सॉन्स के थ्रू ये क्या कर देता है, ट्रांसफर कर देता है। यहाँ पे दूसरे नर्व cell जो है इसके साथ जुड़े हुए होते हैं, तो एक जगह से एक से दो, दो से चार, चार से आठ, इस तरीके से वो क्या करता है, तुरंत इंफॉर्मेशन ब्रेन के पास पहुंचा देता है, ठीक है। फिर है यहाँ पे आरबीसीज। आरबीसीज जो होता है जनरली क्या होता है, बाइकॉनकेव होता है। बाइकॉनकेव मतलब दोनों तरफ से अंदर की तरफ धसा हुआ है, ये जो होता है ज्वाइंटेड होता है, दोनों तरफ से इस तरीके से धसा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है। जनरली इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता। न्यूक्लियस क्या होता है वो आगे देखेंगे आगे क्लासेस में। ये फैट सेल्स, मतलब आपके बॉडी में जो मोटापा चढ़ता है, ठीक है, आप जो मोटे हो जाते हो तो वो क्यों, क्योंकि फैट सेल्स जो है आपके स्किन के बीच में वहां पे स्टोर हो जा रहा है, ठीक है, जाके जमा हो जा रहा है, जिससे कि लेयर्स जो है, ठीक है, वो बढ़ जाता है। यहाँ पे लेयर्स बढ़ जाएगा और जैसे जैसे लेयर्स बढ़ेगा, फैट सेल्स बढ़ेंगे, वैसे वैसे आप क्या हो जाओगे, मोटे होते चले जाओगे, ठीक है। तो उसका जो स-, आ, मतलब फैट cell का जो साइज होता है वो कुछ इस तरीके से होता है। Then after sperm cell, sperm cell के बारे में आपको शायद पता होगा। स्पर्म cell के जो होता है वो जनरली, आ, मेल गैमीट के रूप में माना जाता है, ठीक है, मेल गैमीट है ये। ये क्या करता है, आ, एग को फर्टिलाइज करने में हेल्प करता है, ठीक है। जितने भी मेल होंगे वो क्या करते हैं, गैमीट्स प्रोड्यूस करते हैं for the process of fertilization. तो उसका जो शेप होता है वो कुछ इस तरीके से होता है स्पर्म cell का। Then after ये क्या है, स्मूथ मसल cell, ठीक है। ये कौन सा cell है, स्मूथ मसल सेल्स है, ठीक है, स्मूथ मसल सेल्स है। ये हमारे बॉडी में प्रेजेंट रहता है, हमारे स्मूथ जो ये बॉडी पार्ट है, ठीक है, जहाँ कहीं भी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता है, ठीक है, ड्यू टू द मसल्स, ठीक है, वहाँ पे ये प्रेजेंट रहते हैं, मसल सेल्स हैं जनरली, ठीक। तो और ये क्या है, ये है ल्यूकोसाइट्स। ल्यूकोसाइट्स क्या होता है, सोल्जर ऑफ our body जिसको कहा जाता है, ठीक है, सोल्जर ऑफ our body मतलब कि जो जैसे अगर कोई पैथोजन हमारे बॉडी में एंटर कर जाता है तो उससे लड़ने का काम करता है, ठीक है, उससे हमें बचाने के लिए वो क्या करता है, उसके ऊपर अटैक करता है, उसको निगल जाता है और अपने बॉडी के अंदर ही उसको किल कर देता है, ठीक है। तो वो ल्यूकोसाइट्स यहाँ पे प्रेजेंट है, उसका जो शेप होता है, उसका जो साइज होता है कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। होप कि आपको ये सारा चीज क्लियर होगा, cell shape के बारे में क्लियर होगा। क्लियर है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को फैलाइए, ठीक है। सब्सक्राइबर तेजी से वन के की तरफ ले जाइए, ठीक है। हमारा ये डिमांड है कि मतलब इस वीक में तो एटलीस्ट कम से कम हम वन के पहुंचा ही सकते हैं, ठीक है। तो कम ऑन स्टूडेंट आर्मी, इसको वन के ले जाना है और भी बहुत ज़्यादा दूर तक सफ़र हमें तय करना है, लेकिन अभी फ़िलहाल हमने एक, अ, लैंडमार्क रखा है वन के का, ठीक है। तो फटाफट शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक है, और बेल आइकन को दबाइएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।